हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का STUDY IAS के एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ जो Maharashtra TET scam है इसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, हम ये भी देखने वाले हैं कि ये TET एग्ज़ाम क्या होता है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है और इस स्कैम के अंदर क्या हुआ है, किस तरीके से जो बातें हैं वो हमें समझ में आती हैं, ये सब कुछ मैं आपके साथ अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा एंड तक। यहाँ पे आपके साथ काफ़ी कुछ और काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डिस्कस होने वाली है, तो कोई बात आपसे छूटे ना, इसलिए एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कि ये TET एग्ज़ाम क्या है और ये इंपॉर्टेंट क्यों है। लेकिन दोस्तों कुछ भी स्टार्ट करूँ उससे पहले बता दूं कि अनअकैडमी की परफॉर्मेंस पिछले दो सालों से हमें काफ़ी बेहतरीन देखने को मिली है। जो टॉपर्स हैं दोस्तों ये हमें अनअकैडमी से बिलोंग होते हुए दिखाई देते हैं। बारह अगस्त तक दोस्तों आप लोग के लिए ऑफर है, यानी कि आज तक आप लोग के लिए ऑफर है। आप लोग काफ़ी ह्यूज डिस्काउंट को अवेल कर पाएंगे, फोर्टी थ्री परसेंट सेव कर पाएंगे अगर आप लोग कोर्स परचेज करते वक्त आज के दिन हमारा जो कोड है वो यूज़ करते हैं, दैट इज STUDY IAS, तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। जीरो परसेंट की ई एम आई भी अवेलेबल है दोस्तों, तो आप लोग काफ़ी मिनिमम यहाँ पे आप कह सकते हैं पैसा दे के अपना कोर्स स्टार्ट कर देंगे। आज से ही नए Batches स्टार्ट हैं अपकमिंग ईयर के, तो आप लोग इनका बेनिफिट भी जरूर लीजिएगा। चौदह अगस्त को सुबह ग्यारह बजे होगा दोस्तों आप लोग का UPSC CSE का GS Combat, जिसका आप लोग बहुत आसानी से बेनिफिट ले सकते हैं। और इसके अंदर आप लोग को काफ़ी एक्साइटिंग जो प्राइसेस हैं ये भी मिल रहे होंगे, जिनसे आपका बहुत बेनिफिट होगा। अब देखिए दोस्तों, मैं बता दूं आप लोग को कि जो डॉटर है Shiva Sena rebel MLA की, उनको यहाँ पे उनका नाम आया है कि वो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं इन्वॉल्व रही थी महाराष्ट्र Teachers Eligibility जो टेस्ट scam है उसके अंदर। एक काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी आती है दोस्तों कि जो उनकी दो बेटियां हैं, ओके, जिनका नाम यहाँ पे आया था, जो लिस्ट थी candidates के जो debarred हुए थे by the Maharashtra State Council of Examination के द्वारा, पर कहीं ना कहीं उनका इन्वॉल्वमेंट रहा दोस्तों कि जो TET scam है उसके अंदर। Shiva Sena जो rebel group है MLA Abdul Sattar, जो कि Aurangabad से हैं, उन्होंने इंडक्ट कराया था महाराष्ट्र cabinet को इसी वीक। अब उन्होंने यहाँ पे काफ़ी सारे ऑब्जेक्शन आते हैं और MLA ने यहाँ पे जो एलिगेशन है इसको डिनाई भी करा है, क्योंकि उनकी जो दोनों बेटियाँ थी वो फेल हो गई थी TET में। अब एक बात और बता दूं आप लोग को बेसिकली कि जो इंडक्शन है दोस्तों cabinet का, वो हमें आप कह सकते हैं TET scam से पहले देखने को मिलता है, which was unearthed by the Pune Police in twenty twenty one. और उसके बाद से दोस्तों ये हमें स्पॉटलाइट में आने को मिल गई न्यूज़ पूरी। अब ये TET क्या होता है, देखिए टीचर्स एलिजिबिलिटी एग्जाम जो है वो एक मैंडेटरी क्वालिफिकेशन है, एक क्राइटेरिया है दोस्तों for teachers recruitment under the right to education act के अंदर। जो एक्ट दोस्तों इसे इंप्लीमेंट करा गया महाराष्ट्र में फ्रॉम ट्वेंटी थर्टीन से लेके, और सेम ईयर दोस्तों जो TET है वो मैंडेटरी, मैंडेटरी करवा दिया बेसिकली हर एक टीचर के अपॉइंटमेंट के लिए स्टेट में, जहां पे आप कह सकते हैं जो वो टीचर हैं जिनकी आप कह सकते हैं क्लास वन से लेके एट तक पढ़ाने वाले उनकी। अब देखिए दोस्तों, जो आदमी चाहता है कि वो यहाँ पे टीचिंग जॉब ले क्लास वन से लेके फिफ्थ तक की, उसे यहाँ पे क्लियर करना पड़ेगा पेपर वन ऑफ द TET. और जो टीचर्स हैं दोस्तों जिनकी अपॉइंटमेंट रहेगी आप कह सकते हैं फिफ्थ से लेके एट तक की उन्हें क्लियर करना पड़ेगा पेपर सेकंड, वो दोनों मैंडेटरी है। फिर अब जो कैंडिडेट है दोस्तों इसे स्कोर करने पड़ेंगे लगभग यहाँ पे सिक्सटी परसेंट क्लियर एग्जाम करना पड़ेगा। टफ टास्क है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो रिकॉर्ड है वो ये है कि क्योंकि आप कह सकते हैं लेस देन टेन परसेंट ही इसे पास कर पाते हैं। तो ये बातें जो कि हमें पता लगती हैं और थोड़ा सा अच्छा एग्जाम भी है, एक आप कह सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि इसे क्लियर कीजिए, तभी उसके बाद आपको जो नौकरियां हैं वो मिलेंगी स्टेट के किसी भी स्कूल में। अब ये जो TET scam है दोस्तों ये क्या है? देखिए TET scam दोस्तों हमें देखने मिलता है जब यहाँ पे एक इन्वेस्टिगेशन होती है, ओके, पता लगता है कि यहाँ पे काफ़ी सारी माल प्रैक्टिसेस लाई गई रिक्रूटमेंट एग्जाम के अंदर। पर्टिकुलरली दोस्तों ग्रुप जो यहाँ पे डी थे उसकी एम्प्लॉय रिक्रूटमेंट के लिए पेपर लीक हुए थे महाराष्ट्र पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के, जो कि हुए थे अक्टूबर 2021 को। जो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट हुई थी दोस्तों वो रजिस्टर हुई बाय पुणे साइबर पुलिस नवंबर 2021 को। एक प्रोब यहाँ पे स्टार्ट होता है दोस्तों जो कि अनरिवील कर रहा होता है network of corrupt practices in government recruitment exam. ये दोस्तों इंडक्टेड रहा गवर्नमेंट ऑफिसर्स और टॉन्ट के लिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कोई भी केस नहीं आता है पेपर लीक का TET scam के अंदर। पर दोस्तों इसके अंदर यहाँ पे इंक्लूड रहते हैं माल प्रैक्टिसेस, जिसके अंदर कुछ ना कुछ जो मार्क्स उन्हें चेंज करा गया था और इवेल्यूशन सिस्टम में कहीं ना कहीं जो फेक सर्टिफिकेट्स हैं इन्हें इशू करा गया। ये सारी प्रॉब्लम जो है वो हमें इस स्कैम के अंदर देखने को मिलती हैं। ओके, ये सब तब आप सामने पता लगता है जब इसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही थी। उसके बाद आखिर किस तरीके से जो इसके प्रॉब हैं ये फाउंड करे गए मिले थे। देखिए दोस्तों जब Pune Police ने प्रिपेयर करी एक लिस्ट पूरी जिसके अंदर सात हज़ार आठ सौ अस्सी कैंडिडेट थे, उनमें से सस्पेक्ट को यहाँ पे इंडल्ज करा गया। काफ़ी सारे रॉन्गफुल मीन्स एक्वायर हुए थे TET क्वालिफिकेशन के अंदर। उनके बाद ये हैंडेड ओवर करा गया दोस्तों MSCE के द्वारा, जिन्होंने वेरीफाई करे results of the candidate. Last week दोस्तों MSCE ने इशू करे लिस्ट ऑफ ऑल candidates जिनका फॉर्म था 480 पेज लेटर का दोस्तों, जिनमें उनके नाम, सिटिंग नंबर सब कुछ लिखा हुआ था। जो दोस्तों यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस हुई थी उसके अंदर रिवील हुए कि 7880 candidates में से यहाँ पे 7500 पास हुए थे TET, जिनके यहाँ पे आप कह सकते हैं जिन्होंने सही तरीके से पास करा गया by changing their marks through wrongful means. Okay, तो यहाँ बोला गया कि 293 कैंडिडेट थे जिन्होंने चेंज नहीं करे अपने मार्क्स, जो कि यहाँ पे मैनेज रह सके कि उन्होंने आप कह सकते हैं फेक जो TET क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है इन्हें बनाया। तो ये बातें जो कि हमें पता लगती हैं। यहाँ पे जो नाम आता है दोस्तों वो आता है MLA Abdul Sattar का, जिनकी डॉटर अपीयर हुई थी और उनका नाम था 293 कैंडिडेट के अंदर, जिन्हें यहाँ पे कोई भी मार्क्स चेंज नहीं रहे, बट वो मैनेज रहे कि वो अपने जो फेक TET क्वालिफाइड सर्टिफिकेट्स हैं इन्हें पा सकें। जो कैंडिडेट दोस्तों उन्हें अपॉइंट करा गया कहीं पर भी टीचर बेस्ड उनकी सर्टिफिकेट्स द्वारा, पर वो उन्हें मिला कहाँ है रॉन्गफुल मीन्स के द्वारा, इसलिए उनकी अपॉइंटमेंट भी कैंसिल कर दी गई। ओके दोस्तों, तो आई होप कि अब आपको चीज़ें पता लग गई होंगी कि मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ और क्या नहीं। ओके, आई होप कि आपको ये इस एग्जाम के बारे में सब कुछ पता भी लगा होगा। अगर अभी कोई आपका डाउट है तो इसको आप पूछ लीजिएगा मुझसे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care and have a nice day.